हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Devotion Institute में। आज हमारा तैंतीसवां सेशन है english grammar का और आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, Subject Verb Agreement. ये one of the most important chapters है। बहुत ही सिंपल से दो चार से रूल हैं, लेकिन इससे एग्जाम के अंदर देखा गया है बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जो नाउन का चैप्टर हमने पढ़ा उसके साथ ही जुड़ा हुआ चैप्टर है एक तरीके से, और बहुत सारे क्वेश्चंस, अगर 10 क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे तो 10 के अंदर 2 क्वेश्चन इस चैप्टर से होने की पूरी पूरी उम्मीद रहती है। यस, तो हम शुरू करते हैं चैप्टर के नाम से, Subject Verb Agreement. ये हम पहले भी कई बार बात कर चुके हैं पिछले कुछ सेशंस के अंदर, लेकिन फिर भी मैं आपको बार-बार ये बात इसलिए बताता हूं क्योंकि ये इतना ज्यादा जरूरी है कि एक बार अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। तो सब्जेक्ट क्या होता है? एक सेंटेंस के अंदर बात किसकी हो रही है। अगर आप एक सेंटेंस में पूछो कि इस सेंटेंस में बात किसकी हो रही है, तो जो उत्तर आपको मिलता है वो उस सेंटेंस का सब्जेक्ट होता है। मैं बोलता हूं Ram is singing a song. गौर फरमाइएगा, अगर मैं बोलता हूं Ram is singing a song तो इसके अंदर बात किसकी हो रही है, सब्जेक्ट क्या है? तो आप कह सकते हो कि राम जो है वो सब्जेक्ट है, क्योंकि बात किसकी हो रही है, राम की हो रही है। और वर्ब क्या है? अब वर्ब के दो हिस्से होते हैं, जैसा कि हम स्टार्टिंग के कुछ सेशंस में बात कर चुके हैं। एक हेल्पिंग वर्ब होता है और एक मेन वर्ब होता है। ये दोनों हिस्से बनते हैं, इसको हम वर्ब कह सकते हैं। जनरली अगर हेल्पिंग वर्ब होता है, गौर फरमाइएगा, अगर हेल्पिंग वर्ब होता है तो हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर या प्लूरल दर्शाता है। मेन वर्ब का फिर काम नहीं रहता, या तो इज हो जाएगा, मैं दूसरे कलर से लिख देता हूं, इज आर हो गया जैसे, या वॉज वर हो गया जैसे, है ना, हैज हैव हो गया। ये क्या दर्शा देते हैं? हेल्पिंग वर्ब ही बता देता है कि वो सिंगुलर है या प्लूरल है। और अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं है, अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो हमने क्या देखा था कि मेन वर्ब में एस और ईएस लगेगा तो वो क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा, और अगर नहीं लगेगा तो वो प्लूरल होगा, या आई और यू के साथ भी नहीं लगेगा। चाहे इसको दूसरी तरीके से लिख लो, चाहे इस तरीके से लिख लो, एक ही बात है। बेसिकली मेन वर्ब में एस और ईएस लगा हुआ है तो वो सिंगुलर वर्ब कहलाता है, और अगर नहीं लगा हुआ है तो वो प्लूरल वर्ब कहलाता है, और आई और यू के साथ प्लूरल वर्ब लगता है। ये हम पिछले नाउन के चैप्टर में भी मैंने आपको बताया था और पहले भी मैंने आपको बताया है, पर ये रूल इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं आने वाले लगभग लगभग हर चैप्टर में आपको ये रूल बार-बार बताता रहूंगा।
क्या बोले? सिंगुलर के साथ वर्ब में एस और S. Ram sings, Ram is singing है, वैसे ही एक और अगर लिखें तो राम सिंग्स अ सॉन्ग बनेगा। क्या बनेगा? राम सिंग्स अ सॉन्ग बनेगा। यहां पर भी सब्जेक्ट क्या है? राम ही है, लेकिन वर्ब क्या है? यहां पर सिंग्स है, और सिंग्स कैसा वर्ब है? सिंगुलर वर्ब है, है ना। कैसे पता चला सिंगुलर का? क्योंकि सिंग्स लिखा हुआ है। यहां पर भी क्या है, ये इज होने की वजह से क्या बन जाता है? सिंगुलर वर्ब बन जाता है। तो चैप्टर क्या बोलता है? चैप्टर ये कहता है कि सब्जेक्ट और वर्ब का एग्रीमेंट होना चाहिए। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होगा, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगा। जब राम लिख रहे हैं तो चाहे हेल्पिंग वर्ब आए चाहे ना आए, दोनों ही केसेस में वर्ब को सिंगुलर होना पड़ेगा, इसके साथ एस और एस लगाना पड़ेगा और यहां पर इज लगाना पड़ेगा। जब भी हम राम की जगह इसको अगर वी कर दें तो वी के साथ क्या आ जाएगा? आर आ जाएगा। या फिर अगर हम सीधा सिंग लिखना चाहेंगे तो हमें एस और एस नहीं लगाना, क्योंकि आर उसको प्लूरल बनाता है और सिंग्स का एस हटा देते हैं तो वो उसको प्लूरल बनाता है, क्योंकि सिंगुलर वर्ब में एस और एस आता है, प्लूरल वर्ब में एस और एस नहीं आता। ये हम पहले ही बात कर चुके हैं। यस, तो सब्जेक्ट और वर्ब का एग्रीमेंट है, इतना ही चैप्टर है, बस अलग-अलग सब्जेक्ट हम बदलेंगे, उसके हिसाब से वर्ब कैसे कैसे बदलते हैं वो हमें देखना है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें पता ही नहीं चलता कि सब्जेक्ट कौन सा है, तो वो दिक्कत आती है, उसको हम सॉल्व करेंगे। आई होप आपको एकदम बेसिक जो लेआउट है वो एकदम समझ में आ गया होगा। यस, आगे बढ़ते हैं, रूल नंबर वन पे चलते हैं। ये कुछ सेंटेंस है आपके सामने, छह सेंटेंस है। इन छह के छह सेंटेंस को आप थोड़ा सा गौर फरमाएं और इनको देखें कि इनमें क्या आना चाहिए। इज और आर, वॉज और वर ऑप्शंस दे रखे हैं आपके सामने, आपका दिल क्या कहता है कि क्या आना चाहिए। ये इस चैप्टर का सार है, रूल नंबर वन, जो अभी मैंने आपको सिखाया है उसी पर बेस्ड है, बस अलग-अलग तरीके के सेंटेंस दे रखे हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए। करें, कॉपी पेन निकाल के रखें, क्वेश्चन साथ में करें। अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो साथ में मेहनत करें, सिर्फ वीडियो देखने से कोई फायदा नहीं होगा। दोनों में से एक चुने जरूर, खाली ना बैठें, है ना। चाहे आपको नहीं आ रहा हो, समझ में ही नहीं आ रहा हो क्या लिखा हुआ है, वर्ड के मीनिंग नहीं पता हो कुछ, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप एक ना एक ऑप्शन जरूर चुने कि आप अगर ऑप्शन मार्क करना ही होता तो कौन सा मार्क करते, इज करते या आर करते, वॉज करते या वर करते।
कुछ लोगों ने कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो वीडियो को पॉज करें, पहले क्वेश्चंस को सॉल्व करें, उसके बाद आगे बढ़ें, क्योंकि अगर खुद से करोगे नहीं तो एग्जाम में नहीं होंगे माय डियर, क्लासेस लगाने का कोई फायदा नहीं है। The quality of the mangoes is या आर गुड, ये क्या है, कंफ्यूज करने के लिए आपको दिया है। वैसे क्वेश्चन बहुत आसान है। देखो जनरली जो लोग हिंदी मीडियम से होंगे आपके अं-, आप लोगों के अंदर, उन लोगों का दिमाग इतना ही चलता है कि मैंगोज प्लूरल और आर लगा देना चाहिए, और ये गलत नहीं है, दिमाग ऐसे चलता ही है। हमारा कॉमन सेंस लॉजिक ये कहता है कि मैंगोज लिखा हुआ है तो एक आम नहीं है, एक से ज्यादा आम है, इसलिए हमें क्या लगा देना चाहिए, आर लगा देना चाहिए। लेकिन अगेन यहां पर देखो, क्या मैंने ऐसा कहा कि वर्ब से पहले जो लिखा होता है उसके हिसाब से वर्ब आती है? नहीं, मैंने क्या कहा कि सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब आती है, ये कहा है मैंने। तो मैंने पहले क्या लिखा है, बाद में क्या लिखा है, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। पोजीशनिंग चेंज हो सकती है english में, वर्ब पहले भी आ जाती है कहीं कहीं पर, वर्ब बाद में भी आती है। जैसे देयर करके सेंटेंस बनते तो देयर इज अ बॉय बोलते हैं, लेकिन देयर आर मैनी बॉयज बोलते हैं। तो बॉय बाद में आ रहे हैं लेकिन इज और आर पहले ही आ जा रहा है। तो पहले बाद में आगे पीछे जगह का कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ और सिर्फ एक चीज का फर्क पड़ता है कि सब्जेक्ट क्या है और वर्ब क्या है, और सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब है या नहीं है, सिर्फ इसका फर्क पड़ता है। तो अगर यहां पर आप देखें the quality of the mangoes is या आर गुड, इस सेंटेंस में अगर आपका दिल आर किया तो आपका आर क्यों किया, क्योंकि आपको लगा कि मैंगो एक नहीं एक से ज्यादा है, और आपके दिल ने ठीक बात कही, लेकिन आपके दिल से काम नहीं हो रहा है। यहां पर हम जो रूल पढ़ रहे हैं वो क्या बोलते हैं कि सब्जेक्ट का वर्ब से एग्रीमेंट होना चाहिए। किसका? सब्जेक्ट का। सब्जेक्ट क्या है, बात किसकी हो रही है? क्या यहां पर आमों की बात हो रही है क्या? अगर आमों की बात हो रही होती तो मैं ये ना लिखूं। अगर मैं इतना ना लिखा होता, द मैंगोज आर गुड सीधा सीधा कर देते, आम अच्छे हैं कोई दिक्कत नहीं है, ये एकदम सही हो जाता आपका, आपका लॉजिक एकदम चल जाता। लेकिन अगर मैंने ये लिखा है तो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि मैं यहां पर बात आमों की नहीं कर रहा, मैं बात आमों की क्वालिटी की कर रहा हूं, आमों की गुणवत्ता की कर रहा हूं कि आमों की क्वालिटी अच्छी है। आम बहुत सारे हो सकते हैं पर क्वालिटी काउंटेबल है क्या?
गिन सकते हो पांच क्वालिटी है कि दस क्वालिटी है? नहीं, जो जो तरीका आप सोच रहे हो गिनने का कि इसके अंदर दो क्वालिटी है, ये एक अच्छा इंसान है और सुंदर दिखता है, तो ये वो वाली क्वालिटी की बात नहीं हो रही, अच्छे या बुरे की क्वालिटी की बात हो रही है। तो क्वालिटी यहां पर एक से ज्यादा नहीं हो सकती, इसीलिए क्वालिटी के लिए क्या आएगा, इज आएगा और आर गलत है, क्योंकि बात यहां पर मैंगोज की नहीं हो रही, बात यहां पर क्वालिटी की हो रही है और क्वालिटी एक ही है, और क्वालिटी अगर सब्जेक्ट है तो वर्ब जो है वो सब्जेक्ट के हिसाब से आएगी। इस क्वेश्चन में हो सकता है आप में से कुछ को अभी भी गड़बड़ लग रहा हो कि नहीं सर ऐसे कैसे, तो दूसरा अगर आप देखोगे तो वो एकदम क्लियर है। The man with the boxes, आप में से ऐसे भी लोग होंगे जिन्होंने ऊपर तो आर लगाया था लेकिन नीचे इजी लगाया है। क्यों? क्योंकि नीचे वाला थोड़ा क्लैरिटी है। क्या? The man with the boxes is या आर माय फ्रेंड. अगर आप डब्बों को देखोगे तो डब्बों के बाद तो आर आना चाहिए, लेकिन आपको कहीं ना कहीं ये दिल में पता है कि दोस्त डब्बे नहीं हो सकते। मैं इसको छुपा दूं ना, बॉक्सेस आर माय फ्रेंड, तो अजीब हो जाएगा कि डब्बे मेरे दोस्त हैं, आप कैसे इंसान हो। तो आप क्या बोलना चाहते हो कि डब्बे तो दोस्त हो नहीं सकते, बात किसकी हो रही है? बात इस मैन की हो रही है कि डब्बों के साथ जो आदमी है, आदमी ने डब्बे पकड़ रखे हैं, वो आदमी मेरा दोस्त है। तो आपको पता है कि बात जब आदमी की हो रही है तो आदमी कितने हैं, एक है, इसलिए इज ही आएगा। इसमें और ऊपर वाले सेंटेंस में रत्ती भर फर्क नहीं है, फर्क सिर्फ इतना है कि ऊपर मैंगोज अच्छे हो सकते थे, नीचे डब्बे दोस्त नहीं हो सकते, इसलिए ऊपर आप कंफ्यूज हो गए, नीचे आप कंफ्यूज नहीं हुए। इतना ही फर्क है बस ऊपर नीचे में, बाकी कोई फर्क नहीं है। अगर आप ध्यान से देखोगे एकदम डिट्टो सेम सेम सा सेंटेंस है। बात मैन की हो रही है, आदमी की हो रही है, इसलिए आदमी तो एक ही है, तो the man with the boxes is आएगा, आर नहीं आएगा। आई होप आपको समझ में आ रहा है। सी देखो, the conduct of the women, women E लगा हुआ है जी, इसका मतलब ये क्या है, प्लूरल है। प्रेज वर्दी का मतलब होता है तारीफे काबिल, तारीफ करने योग्य। प्रेज मतलब तारीफ, वर्दी मतलब योग्य। If you are credit worthy, if you are worthy का मतलब आप योग्य हो, काबिल हो, तो प्रेज वर्दी मतलब तारीफ करने योग्य। The conduct of the women is या आर प्रेज वर्दी। अगर विमेन के हिसाब से जाओगे तो आर लगाना चाहिए, पर विमेन के हिसाब से नहीं आएगा, क्योंकि कंडक्ट की बात हो रही है। कंडक्ट को आप बिहेवियर भी कह सकते हो, जो बर्ताव करने का तरीका होता है, बिहेवियर होता है, उसी को कंडक्ट बोलते हैं, है ना। वो एक ही चीज है, सिनोनिम्स मान सकते हैं दोनों को। तो conduct of the women is या आर प्रेजवर्दी, तो महिलाओं का बिहेवियर प्रेजवर्दी है, तो बात महिलाओं की बिहेवियर की, कंडक्ट की हो रही है, महिलाओं की बात नहीं हो रही। और महिलाएं चाहे कितनी भी हो, बिहेवियर कितना है, एक ही है, इसलिए क्या लगाओगे, इज लगाओगे, आर नहीं लगाओगे। आई होप आप समझ पा रहे होगे।
बात महिलाओं के कंडक्ट की हो रही है और कंडक्ट एक है, सब्जेक्ट ये है, इसलिए इज आएगा। ऐसे ही नीचे देखो, his knowledge of languages is या आर एक्स्ट्राऑर्डिनरी। क्या बात लैंग्वेजेस की हो रही है क्या? लैंग्वेजेस तो प्लूरल है, बात लैंग्वेजेस की हो रही है तो आर कर दें। लैंग्वेजेस आर एक्स्ट्राऑर्डिनरी बोलना चाहते हो क्या? एक्स्ट्राऑर्डिनरी का मतलब क्या होता है? अविश्वसनीय, असाधारण बोलते हैं जिसको। तो लैंग्वेजेस आर एक्स्ट्राऑर्डिनरी, भाषाएं असाधारण है। नहीं, भाषाएं असाधारण नहीं है, उसकी भाषाओं का जो उसका ज्ञान है भाषाओं का, वो असाधारण है। कि लोगों को तो एक ही भाषा आती होती है, उसको पांच-पांच भाषाओं का ज्ञान है, उसका ज्ञान असाधारण है कहना चाहते हो। तो बात असाधारणता किसकी है? वो ज्ञान की बात हो रही है। और ज्ञान कितने होंगे, नॉलेज कितनी होगी? एक ही होगी। ये सब्जेक्ट है और क्या है? सिंगुलर है, तो आंसर क्या आएगा? इज आएगा, ना कि आर आएगा। क्यों? क्योंकि बात नॉलेज की हो रही है। एकदम क्लियर हो रहा होगा अभी मैं क्या कर रहा हूं। आगे आओ, the demand of the students. अब क्या था, ऊपर तो क्या छोटे छोटे सेंटेंस चल रहे थे, नीचे थोड़ा सा बड़ा सेंटेंस आ गया, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता। The demand of the students that they be allowed to bunk classes was या वर रिजेक्टेड। रिजेक्ट किया है जी। यहाँ पे दो तीन नाउन्स बन रहे हैं, उनमें से कोई सब्जेक्ट बनेगा, या तो डिमांड बनेगा, या स्टूडेंट्स बनेगा, या फिर क्लासेस बनेगा। इनमें से कोई बन सकता है, और तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, बाकी तो वर्ब या ये तीन ही नाउन है जो बनने के योग्य हैं सब्जेक्ट। अब डिमांड को रिजेक्ट किया है, स्टूडेंट्स को रिजेक्ट किया है, या क्लासेस को रिजेक्ट किया है। अगर आप ध्यान से इस सेंटेंस को देखेंगे, इसकी हिंदी करने की कोशिश करेंगे, तो बच्चों की डिमांड थी कि उनको क्लासेस बंक करने के लिए अलाउ किया जाए, उसको रिजेक्ट कर दिया गया है। तो क्या रिजेक्ट किसको है? क्लासेस को रिजेक्ट किया है? नहीं। बच्चों को रिजेक्ट किया है? नहीं। बच्चों की ये क्लासेस बंक करने की जो डिमांड थी उसको रिजेक्ट किया गया है। तो बात किसकी हो रही है? बात डिमांड की हो रही है। और डिमांड कितनी है? एक है। क्योंकि डिमांड एक है इसलिए क्या आएगा? वॉज आएगा, ना कि वर आएगा। बिल्कुल सेम तरीके से आगे आओ। द असेंट, असेंट कल बताया था मैंने आपको। असेंट क्या होता है? स्वीकृति। तीन वर्ड्स करवाए थे ना, एक करवाया था एक्सेंट, एक करवाया था असेंट, और एक ये वाला असेंट। ऊपर वाला बोलने का लहजा, बीच वाला चढ़ाई, और तीसरे वाला स्वीकृति, हामी। तो असेंट ऑफ द प्रेसिडेंट का जो स्वीकृति है after the bill was passed by parliamentarians. Parliamentarians मतलब लोकसभा राज्यसभा के एमपी जो होते हैं, उन्होंने पास कर दिया कोई भी बिल, विधेयक, उसके बाद प्रेसिडेंट का असेंट जरूरी होता है, महत्वपूर्ण होता है। बात किसकी हो रही है? पार्लियामेंटेरियंस की, प्रेसिडेंट की, बिल की या असेंट की? ऑब्वियसली ये देख के आपको पता चल गया है कि बात असेंट की हो रही है, स्वीकृति की हो रही है, इसलिए वॉज आएगा।
इन सबसे एक शॉर्ट ट्रिक टाइप सी भी निकल सकती है कि अगर आप कंफ्यूज हो जाओ कि बात किसकी हो रही है, मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा, और एक के बाद एक कुछ नाउन्स जुड़े हुए हों अलग अलग प्रेपोजिशन से, तो आप ऐसे समझ लेना कि पहले पहले वाले की बात होती है। हमेशा ऐसा नहीं होता, कभी फंस ही जाओ उसकी बात कर रहा हूं। अगर आप नोटिस करोगे तो जो फर्स्ट वर्ड है हमेशा उसकी बात हो रही है, अगर आप गौर फरमाओ तो। उसके बाद कितनी भी कहानियां करते चलो, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिए चलो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। लेकिन अच्छी इंपॉर्टेंट बात इसके अंदर क्या है, गौर फरमाना, बहुत सही चीज बता रहा हूं आपको। ये ई सेंटेंस देखो, यहां पर ये जो हिस्सा है दैट से लेकर क्लासेस तक, यहां तक पढ़ो जरा। ये जो हिस्सा मैंने आपको एक मार्क किया है दैट से लेकर क्लासेस तक, अगर ये नहीं होता, अगर ये नहीं होता तो भी चल जाता क्या? The demand of the students was rejected, बिल्कुल चल जाता। चल जाता कि नहीं चल जाता? Demand of the students was rejected, sentence पूरा मतलब समझ में आ रहा है एकदम, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं कोई कमी नहीं है सेंटेंस में, नहीं। अब ये अगर है तो क्या पता चल रहा है आपको कि बात जो है ये स्टूडेंट्स की डिमांड की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बता रहा है। तो ये आप धोखा खा जाएंगे बहुत सारे लोग कि सर आपने तो कहा था दैट जहां लगा होता है उससे पहले वाले की बात होती है, तो दैट की ये जो दैट है ये इसकी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है पूरी। तो ऐसा सेंटेंस अगर english के अंदर लिखा होता है, क्या ऐसा सेंटेंस लिखा होता है, दो कॉमे लगे होते हैं, तो ये बीच वाला जो होता है ना, ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होता है। क्या होता है? एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होता है। अब पंगा क्या है, पेपर में ये दो कॉमे लग के नहीं आएंगे, तो आपको खुद से ही समझना पड़ेगा कि एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन कैसे है। तो यहां पर यहां पर जो वर्ड है वो अक्सर रिलेटिव प्रोनाउन जो हमने बात की, that, which, who, whom, whose, वो सब लगे होते हैं, ज्यादातर केसेस में ऐसे होता है। और ये पूरा का पूरा उसका जो एक हिस्सा है वो आप हटा सकते हो। तो ये थोड़ा सा आप जब आज के बाद कोई भी रीडिंग करते हो, कुछ भी और मेहनत कर रहे हो, तो उसमें थोड़ा सा पता लगाओ कि क्या ये बीच वाली एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है या नहीं है। और अगर ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होती है, ध्यान से सुनना, एक और बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बोल रहा हूं, शायद आपको समझ में आ जाए, शायद नहीं समझ में आए, आ जाए तो अच्छी बात है, नहीं भी आएगी तो प्रोनाउन का चैप्टर हम आगे एक दो चैप्टर के बाद करने वाले हैं, तो अब एकदम क्लियर हो जाएगा। अगर गलती, ध्यान से सुनना, अगर गलती आगे या पीछे में है, अगर गलती आगे या पीछे में है तो बीच वाले की कोई वैल्यू नहीं है। अगर गलती आगे या पीछे में है तो बीच वाले की कोई वैल्यू नहीं है, उसको हटा के आप पूरा सेट करके देख सकते हो।
लेकिन अगर गलती बीच वाले में है तो सिर्फ बीच वाले को ही देखना जरूरी है, आगे और पीछे वाले की कोई वैल्यू नहीं है। आप ऐसे समझ लो कि एक ही सेंटेंस को आप दो हिस्सों में बांट दे रहे हो, एक तो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन अलग कर दे रहे हो और एक आगे और पीछे वाले को जोड़ के ओरिजिनल सेंटेंस बना दे रहे हो। या तो बीच वाली एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन में गलती निकलती है हमेशा, या फिर आगे पीछे के मिला के गलती निकलती है। तो आप ये थोड़ा सा पहचानोगे तो आपको ईजी रहेगा। कुछ लोगों को मेरी बातें ऐसे लग रही होगी, सर क्या क्यों कंफ्यूज कर रहे हो, ये समझ में आ रहा था अच्छा खासा, तो आप बिल्कुल टेंशन नहीं ले। जैसे जैसे मैं करवाता जाऊंगा आप नोटिस करना, ये कुछ रूल्स ऐसे हैं जो बहुत काम आते हैं, इसलिए मैं रिपीट पे आपको बताता जाऊंगा और एक टाइम ऐसा आएगा जब आप समझ जाओगे। आप रेगुलरली बस क्लासेस देखते जाएं। तो demand of the students was rejected, क्यों? क्योंकि बात किसकी हो रही थी? डिमांड की बात हो रही थी। किसकी बात हो रही थी जी? डिमांड की बात हो रही थी। यस, आगे आते हैं। ये आपको समझ में आ गया होगा कि सब्जेक्ट का वर्ब के साथ एग्रीमेंट होना चाहिए। अगर कंफ्यूज हो जाओ कि सब्जेक्ट कौन सा है तो सबसे पहले वाले को सब्जेक्ट बना देना, उसके हिसाब से काम कर देना, कोई दिक्कत नहीं आएगी। रूल नंबर टू पर आते हैं जी। पांच सेंटेंस दिए हैं आपके सामने, पांचों को मार्क करने की कोशिश करें क्या आना चाहिए। ये जो ब्रैकेट में दिया है इसका मतलब है ये भी आपको चूज करना है कि ये एस लगाना है या नहीं लगाना, है ना। एस को भी आपको चूज करना है और is, are, his, her, their, has, have जो है उनमें से भी आपको चूज करना है कि क्या आएगा और क्या नहीं आएगा। पांचों क्वेश्चन सॉल्व करें, बहुत ही सही क्वेश्चंस हैं, काफी कुछ सीखने को मिलेगा आपको। एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है जो ssc में पक्का एक, एक नंबर आपको देकर जाएगा। कॉमन सेंस लगाएं, अपना दिमाग लगाएं, क्या कहता है आपका दिमाग। क्वेश्चंस लिखने की जरूरत नहीं है, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल जो Devotion Institute का है उस पर मिल जाएगी। क्वेश्चंस ना लिखें, सिर्फ आंसर लिखने की फोकस करें। क्वेश्चंस आप डाउनलोड करके और उसको प्रिंट करवा सकते हैं। कुछ लोगों ने कर लिया होगा, अगर आपने नहीं किया है तो वीडियो को पॉज कर लें, सॉल्व करें, उसके बाद आगे देखें। हमारा लक्ष्य सिलेक्शन है। देखो यहां पर ए फ्यू लिखा हुआ है।
फ्यू, ए फ्यू और द फ्यू, तीन होते हैं। इन तीनों के बारे में हम डिटेल में अभी आर्टिकल्स का चैप्टर करेंगे या कोई और बीच में एक चैप्टर और करेंगे, उसमें मैं आपको पूरा डिटेल में समझाऊंगा इन तीनों में क्या फर्क होता है। पर चाहे कुछ होता हो, चाहे कोई फर्क होता हो या ना होता हो, एक बात तो आपका दिल समझता होगा कि ये एक तो कोई नहीं होता इनमें से, चाहे फ्यू बोल लो, चाहे ए फ्यू बोल लो, चाहे द फ्यू बोल लो, एक तो कोई नहीं होता। चाहे कितना भी कम या ज्यादा होगा वो कॉन्सेप्ट हम बाद में देखेंगे, पर ये तो आपको पक्का समझ में आता होगा कि ये एक से तो ज्यादा ही होंगे, क्योंकि एक होएगा तो वन कह दो ना, फिर few, a few, the few करने की जरूरत ही कहां है, वन कह दो। तो वन तो नहीं होता, ए पर्सन तो नहीं कह रहे, पीपल लगा रहे हैं, इसका मतलब एक से तो ये ज्यादा ही होते हैं। तो few, a few, the few तीनों ही एक से तो ज्यादा ही होते हैं। साथ में आप सम लगा सकते हो या लॉट ऑफ वगैरह जो लगाते हो, ये सारे के सारे वर्ड्स क्या हैं? ये सारे के सारे वर्ड्स प्लूरल हैं। क्या हैं? प्लूरल हैं, एक से ज्यादा हैं। तो इनके बाद ये जो नाउन है ये भी प्लूरल आता है, स्टूडेंट्स भी देखो प्लूरल आया है, और इनके बाद वर्ब भी क्या आएगी? प्लूरल आएगी, क्योंकि ऑब्वियस सा लॉजिक है, अ फ्यू पीपल है तो आर ही आएगा ना, क्योंकि सब्जेक्ट तो पीपल हो गया, ए फ्यू तो उसका एडजेक्टिव है, तो आर ही आएगा, तो आर में कोई दिक्कत नहीं है। वैसे ही सम एडजेक्टिव है तो सम मतलब भी कुछ होता है। अब कुछ चाहे कितने भी कम क्यों ना हो, एक से तो ज्यादा ही होंगे, और एक से ज्यादा होंगे तो स्टूडेंट नहीं आएगा, स्टूडेंट्स आ जाएगा, वो एस लगाना जरूरी है, इसलिए हम हैव ही लगाएंगे। फिर हिज, हर या देयर, अब एक से ज्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है देयर लगाएंगे, हिज और हर दोनों ही नहीं लगाएंगे। ये पहले दो मेरे हिसाब से आप में से किसी ने गलत नहीं किए होंगे, अगर किए हैं तो ये लिख लें आप अच्छे से। Few, a few, the few, some, lot of, ये सब क्या है, कितने भी कम क्यों ना हो, एक से तो ज्यादा ही होंगे, इसलिए प्लूरल ही होगा सब कुछ। तो सब कुछ प्लूरल है, नाउन भी प्लूरल है, वर्ब भी प्लूरल है, उसके बाद कोई प्रोनाउन है तो वो भी प्लूरल है। यस, अब आते हैं नीचे तीन पर। नीचे तीन की बजाय पहले तीसरे पे देखते हैं। Many, many boys, many girls. Many का मतलब क्या होता है? बहुत सारे। मैनी का मतलब क्या होता है? बहुत सारे। हमने बात की थी काउंटेबल में मैनी लगता है, अनकाउंटेबल में मच लगता है, जब आप ज्यादा बताना चाहते हो तब। तो मैनी का मतलब एक से तो ज्यादा हो गई, ये तो एकदम कंफर्म है। तो अगर एक से ज्यादा है तो ये जो एस है ये लगेगा ना। मैनी गर्ल थोड़ी होता है, मैनी गर्ल्स होता है, मैनी बॉयज होता है, many pens, many benches, many lights, S लगता है। और उसके बाद इज या are, are. Many girls are playing outside, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि मैनी है तो सब कुछ प्लूरल आएगा। तो मैनी के बाद नाउन भी प्लूरल और मैनी के बाद वर्ब भी प्लूरल आएगा, ये एकदम क्लियर होना चाहिए आपको, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
मैनी तो जैसे ऐसे है कि ये लॉट ऑफ लिखा है, यहां पर मैं एक मैनी और लिख दूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता चाहिए, क्योंकि सब कुछ प्लूरल होता है। अब बात आती है ये नीचे वाले दो की। अगर आप सी बोल रहे हो या आप डी बोल रहे हो या आप ई बोल रहे हो, चाहे सी बोलो चाहे डी बोलो चाहे ई बोलो, तीनों का मतलब एकदम डिट्टो सेम होता है कि बहुत सारी लड़कियां बाहर खेल रही है। Many girls are playing outside, बहुत सारी लड़कियां बाहर खेल रही है। Many a girl is playing outside, plotting गलती से लिख दिया, ये वाई आना चाहिए, है ना, ये वाई आएगा तो इसका भी मतलब होता है बहुत सारी लड़कियां बाहर खेल रही है। More than one is playing outside, इसका भी मतलब होता है बहुत सारी लड़कियां बाहर खेल रही है। तीनों का मतलब सेम है, लेकिन ध्यान से सुनिएगा, very important, very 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 important rule बता रहा हूं। ये मैनी के बाद अगर आपको ए दिख जाए तो आप ऐसे समझ लेना कि ए के बाद एक ब्रैकेट लगा हुआ है, और मोर देन वन दिख जाए तो भी आप ऐसे समझ लेना कि एक ब्रैकेट लगा हुआ है। अब ये ए क्या है? ए तो सिंगुलर होता है, a boy, a girl, a pen, a book, a सब सिंगुलर होता है। तो आप ऐसे समझ लेना कि ये ए के हिसाब से आगे हमें सब कुछ सिंगुलर करना है, तो नाउन भी सिंगुलर आएगा और वर्ब भी सिंगुलर आएगी। वैसे ही वन क्या होता है? वन भी सिंगुलर होता है, तो सिंगुलर होता है तो नाउन भी सिंगुलर आएगा और वर्ब भी सिंगुलर आएगी। ये english का रूल है। कॉमन सेंस आपका कहेगा सर ये क्या कर रहे हो आप, मोर देन वन मतलब एक से ज्यादा, साफ ही लिखा हुआ है एक से ज्यादा। एक से ज्यादा लड़की कैसे होएगी? एक से ज्यादा तो लड़कियां ही होएगी। हाँ हिंदी में होएगी, english में नहीं होती। मोर देन वन जब आ जाए तो उसके बाद गर्ल ही लिखना है आपने, गर्ल्स नहीं लिखना, बॉय लिखना है, बॉयज नहीं लिखना, पेन लिखना है, पेन्स नहीं लिखना, एस और एस नहीं आएगा, नाउन सिंगुलर आएगा। और अगर नाउन सिंगुलर आएगा तो वर्ब भी सिंगुलर आएगी। ऐसा ही मैनी ए के साथ है। क्या फर्क है सर मैनी में और मैनी ए में? कोई फर्क नहीं है, धक्के का एक ए और लगाया हुआ है, उसके हिसाब से पूरा सेंटेंस बदल जाता है। तो आप यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल लिख सकते हैं कि मैनी ए लिखा हो या फिर मोर देन वन लिखा हो, इन दोनों के बाद में नाउन भी सिंगुलर आएगा और वर्ब भी सिंगुलर आएगी। ये very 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 important rule है जो आपको पेपर में पूछा जा सकता है। अगर मैनी लिखा हुआ है, अकेला मैनी, तो कोई रूल नहीं है, तो सब प्लूरल चलने दो, तो, तो नॉर्मल है आपकी नॉर्मल english जो है। लेकिन मैनी ए या फिर मोर देन वन, इनमें से कुछ लिखा हुआ आ गया तो इस ए की वजह से और इस वन की वजह से आगे वाले सब कुछ सिंगुलर हो जाते हैं। यस, तो गर्ल के पीछे, नाउन के पीछे भी एस और एस नहीं लगेगा और इज और आर या वॉज और वर, हैज हैव जो भी ऑप्शन है आपके पास उसमें भी सिंगुलर ही रहेगा। Very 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 important rule है, स्टार मार्क करके लिख लें। मैनी ए और मोर देन वन के बाद नाउन भी सिंगुलर आता है और वर्ब भी सिंगुलर आता है। यस, आई होप आपको ये क्लियर होगा। आगे आए जी, again very important rule number three, a number of, the number of, a large number of. इसमें भी आपको यह बताना है कि एस और एस आएगा या नहीं आएगा और इज और आर में से क्या आएगा। तीनों क्वेश्चन को सॉल्व करें। कुछ लोगों ने कर लिया होगा, अगर आपने नहीं किया है तो पहले वीडियो को पॉज करें, उसके बाद सॉल्व करें, उसके बाद वीडियो को आगे देखें, नहीं तो नहीं देखें। देखो जो ए नंबर ऑफ होता है, क्या होता है? ए नंबर ऑफ होता है, उसका मतलब होता है बहुत सारे। क्या मतलब होता है? बहुत सारे। और जो द नंबर ऑफ होता है, द नंबर ऑफ का मतलब क्या होता है? द नंबर ऑफ संख्या को बताता है। किसको? संख्या को, नंबर को बताता है। एक्चुअल में संख्या कितनी है। कॉमन सेंस से समझो पहले, मान लो एक क्लास के अंदर 200 बच्चे हैं, तो ए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आप बोलते हो, ए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का मतलब होता है बहुत सारे बच्चे हैं। गिनती नहीं करनी आपको, आपको यह बताना है कि मात्रा जो है वो बहुत सारी है। तो बहुत सारे बच्चे बोलना है तो आप क्या बोलोगे? ए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बोल दोगे, क्योंकि ए नंबर ऑफ का मतलब क्या होता है? बहुत सारे होता है। लेकिन अगर आपको यह बोलना है कि बच्चों की संख्या 200 है, क्या बोलना है? बच्चों की संख्या 200 है, संख्या को इंपॉर्टेंस देनी है तो संख्या के आगे द लगा देते हैं, तो संख्या की इंपॉर्टेंस हो जाती है कि बच्चों की संख्या 200 है, तो बच्चों की संख्या को english में लिखने के लिए हम द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का यूज करेंगे।
अब गौर फरमाना, अगर बच्चों की संख्या 200 है, ध्यान से सुन रहे हैं जी, अगर बच्चों की संख्या 200 है तो ये 200 जो संख्या है ये तो एक ही है। चाहे कितनी भी बड़ी संख्या हो, चाहे कितनी भी छोटी संख्या हो, संख्या हमेशा एक ही होती है, नंबर हमेशा एक ही होता है। चाहे 200 बच्चे हो तो 200 भी एक ही नंबर है, 5 लाख बच्चे हो तो 5 लाख भी एक ही नंबर है, और 10 करोड़ बच्चे हो तो 10 करोड़ भी एक ही नंबर है। नंबर हमेशा एक ही होता है, पर बहुत सारे तो बहुत सारे हो ही जाते हैं, लिखा ही हुआ है। एक दूसरी चीज देखो, जब भी आप ए नंबर ऑफ बोलते हो, ध्यान से सुनना, तो बहुत सारे बोल रहे हो। अगर बहुत सारे बोल रहे हो तो बहुत सारे बच्चा होगा क्या, बहुत सारे पेन होगा क्या? नहीं, बहुत सारे बच्चे होगा, पेन्स होगा, बुक्स होगा, गर्ल्स होगा, बॉयज होगा। बहुत सारे बोल रहे हो तो एक तो हो ही नहीं सकता ना, एक से तो ज्यादा ही होगा, इसलिए नाउन हमेशा क्या आएगा, प्लूरल आएगा। बहुत सारे, ए नंबर ऑफ के बाद नाउन हमेशा प्लूरल आएगा। लेकिन बहुत सारे बच्चे खेल रहा है, बहुत सारे बच्चे खेल रहा है या खेल रहे हैं, बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं। A number of students is या आर, आर, तो इसके साथ वर्ब भी क्या होती है, प्लूरल आती है। तो ए नंबर ऑफ के साथ नाउन प्लूरल आता है और वर्ब भी प्लूरल आती है। लेकिन द नंबर ऑफ की अगर बात करें, संख्या की अगर बात करें, तो एक की संख्या करोगे क्या आप, कि एक टीचर की संख्या, टीचर की संख्या एक है, तो जब टीचर ही बोल रहे हो तो एक ही बोल रहे हो, तो संख्या करने की क्या जरूरत है, फिर ए टीचर बोल दो सीधा, दिमाग ही नहीं लगेगा। कम से कम दो होंगे, ज्यादा होंगे, तभी बहुत सारे होंगे, तभी उनकी गिनती करने की जरूरत पड़ेगी। जब एक ही है तो गिनती करने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए संख्या भी अगर करोगे तो एक से ज्यादा की ही करोगे, इसलिए द नंबर ऑफ के साथ भी नाउन हमेशा प्लूरल आएगा। कॉमन सेंस समझ के चलो, कॉमन सेंस से पेपर में क्वेश्चन होंगे, रूल लिख लो, रूल के रट्टे मारोगे तो पेपर में याद नहीं आएगा, कंफ्यूज हो जाओगे किसके साथ सिंगुलर था किसके साथ प्लूरल था। कॉन्सेप्ट समझने पे फोकस करो। द नंबर ऑफ का मतलब है संख्या, एक की संख्या हो नहीं सकती, एक से ज्यादा की संख्या होगी तो बच्चों की संख्या होती है, बच्चे की संख्या नहीं होती। बच्चा एक ही है तो उसकी संख्या का क्या करें, एक ही है बस, तो बच्चों की संख्या होएगी। लेकिन वो संख्या कितनी भी छोटी या कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, चाहे 5 संख्या हो, 50 हो, 500 हो, 5 लाख हो, 5 करोड़ हो, लेकिन संख्या बड़ी या छोटी हो, होगी सिंगुलर ही। ये इंपॉर्टेंट है कि द नंबर ऑफ और ए नंबर ऑफ दोनों के साथ नाउन हमेशा प्लूरल आता है, लेकिन वर्ब ए नंबर ऑफ के साथ प्लूरल और द नंबर ऑफ के साथ सिंगुलर आती है। तो ए नंबर ऑफ स्टूडेंट नहीं, स्टूडेंट्स लगेगा, इज या आर, आर आ जाएगा। नाउन भी प्लूरल, वर्ब भी प्लूरल, लेकिन द नंबर ऑफ स्टूडेंट के स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स, क्योंकि नाउन तो प्लूरल लेकिन इज आएगा, इंक्रीजिंग। अब बच्चे बढ़ रहे हैं ये नहीं बोल रहे, बच्चों की संख्या बढ़ रही है ये बोल रहे हो। आपको लगेगा सर बात तो एक ही है, अरे बात एक ही है, english में लिखा क्या हुआ है उसके हिसाब से चलेगा कि बच्चों की संख्या बढ़ रही है, ये इसकी हिंदी है। तो संख्या एक ही है इसलिए वो बढ़ रही है होगा, रहे हैं नहीं कर सकते। और ऊपर बहुत सारे बच्चे SSC के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ये ठीक है जी, कर रहे हैं तो प्लूरल कर दिया हमने। A large number of large लगाया है चाहे नहीं लगाया कोई फर्क नहीं पड़ता, लॉजिक एकदम सेम रहता है, ए नंबर ऑफ वाला ही लॉजिक हम करेंगे। यस, तो ए नंबर ऑफ का मतलब बहुत सारे, नाउन प्लूरल होता है, verb singular. The number of का मतलब संख्या, नाउन प्लूरल होता है और वर्ब सिंगुलर होती है। वेरी इंपॉर्टेंट रूल है, पेपर में क्वेश्चन 100% पूछा जाएगा। आगे आए रूल नंबर 4 पर, चारों क्वेश्चन करें, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, पूरा दिमाग लगाएं सॉल्व करने के लिए। पहले दो आसान हैं और उसी से संबंधित तीसरे और चौथा है। कुछ लोगों ने कर लिया होगा, अगर आपने नहीं किया है तो पहले वीडियो को पॉज करें, इन क्वेश्चंस को पहले सॉल्व करें और उसके बाद आगे बढ़ें। देखो ईच और एवरी का रूल है ये, ईच और एवरी का जो रूल है, ईच और एवरी ना लगभग लगभग सेम वर्ड है, दोनों का मतलब क्या होता है, हर एक। क्या मतलब होता है, हर एक। ईच और एवरी का मतलब हर एक होता है, तो हर एक बच्चे होते हैं कि हर एक बच्चा होता है, हर एक बच्चा होता है, क्योंकि एक आ गया, ये वही रूल वैसा सही आ गया, मोर देन वन जो हमने किया था कि वन लग गया तो उसके बाद सबको सिंगुलर कर रहे हैं, तो यहां पर भी एक आ गया इसलिए आगे सबको सिंगुलर कर रहे हैं। तो हर एक बच्चा होगा, हर एक बच्चे नहीं होगा, ये क्लियर है जी। तो ईच चाइल्ड बोलोगे कि चिल्ड्रन बोलोगे, ईच चाइल्ड ही बोलोगे, और इज या आर बोलोगे तो इज बोलोगे कि हर बच्चा स्पेशल है, यही बोलना चाहते हो ना, हर बच्चा स्पेशल है, हर एक बच्चा स्पेशल है, तो ईच चाइल्ड इज स्पेशल आ जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। वैसे ही एवरी मैन होता है, मैन नहीं होगा, ई नहीं आएगा, क्योंकि हर एक आदमी हैज आ जाएगा, again a right to truth, कि हर एक आदमी के पास सत्य का अधिकार है।
तो हर एक आदमी के पास सत्य का अधिकार है, ये एकदम कॉमन सेंस लॉजिक है, ऊपर वाले दोनों आपको समझ में आते होंगे। हर कह दो, हर एक कह दो, दोनों में कोई फर्क नहीं है, सिंगुलर नाउन है और सिंगुलर ही वर्ब है। तो इन दोनों के आगे नाउन भी सिंगुलर है और वर्ब भी सिंगुलर है। ठीक है जी, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, ये एकदम क्लियर है। आगे आओ, आगे रूल क्या कहता है, हिसाब से देखो क्या बोलते हैं। कॉमन सेंस सुनना, मेरी बात सुनो और जवाब दो। राम के साथ इज या are? Is. Ram is, Shyam is, Ram is, Shyam is, Ram and Shyam is या आर? आर. राम इज होता है, श्याम इज होता है, लेकिन राम एंड श्याम कर दिया तो एक से दो हो गए तो आर हो जाना चाहिए। ठीक है जी, कॉमन सेंस बोलता है Ram is, Shyam is, Ram and Shyam are. अब यहां पे यही गड़बड़ है, every man is, every woman is, लेकिन every man and every woman are नहीं होता, ये भी इज ही होता है। अब आपका लॉजिक जो है, जो राम इज श्याम इज से आपने सीखा, आपका लॉजिक क्या कहता है कि दो सिंगुलर को एंड से जोड़ दिया तो वर्ब प्लूरल हो जानी चाहिए। ये बोलते हो आप कि दो सिंगुलर एंड से जुड़ गए, राम एंड श्याम हो गया तो इज की जगह आर हो जाना चाहिए, पर यहां पर नहीं होता, ये रूल है। क्या नहीं होता? अगर दो वर्ड्स, अगर दो ईच या फिर एवरी, गौर से सुनिएगा जी, दो ईच या एवरी एंड से जुड़ते हैं, एंड से जुड़ते हैं तो वर्ब जो है वो सिंगुलर ही आती है। दो ईच या एवरी अगर एंड से जुड़ते हैं उसके बावजूद वर्ब जो है वो सिंगुलर ही आती है। मतलब क्या कहना चाह रहा हूं मैं कि आपने राम एंड श्याम को तो आपने आर कर दिया था, क्यों कर दिया? क्योंकि राम और श्याम दो हो गए, लेकिन every man and every woman दो हो गए कि नहीं हो गए, उसके बावजूद आप हैज लगाओगे, हैव नहीं लगाओगे। आप बोलोगे सर ये क्या कर रहे हो, ऐसे कैसे हो गया, ऐसे कैसे नहीं। बच्चे हम पढ़ रहे हैं अंग्रेजों ने जो अंग्रेजी बनाई है, हमारा काम क्यों पूछना नहीं है कि ऐसा क्यों होता है, हमारा काम समझना और याद करना है कि ऐसा होता है। अब अंग्रेज बावले थे, उनका कुछ नहीं कर सकते, आज भी हैं। तो every man and every woman has होता है, हैव नहीं होता। ये आपको क्लियर होना चाहिए कि जब दो ईच या एवरी एंड से जुड़ते हैं, क्या बोला, दो ईच या एवरी एंड से जुड़ते हैं तो वर्ब कैसी लेते हैं, सिंगुलर वर्ब लेते हैं, प्लूरल वर्ब नहीं लेते। तो राम एंड श्याम नॉर्मल कोई भी एंड से जुड़ते हैं तो प्लूरल वर्ब लेते हैं, नॉर्मल कंडीशन यही है। पर अगर नॉर्मल पढ़ा रहे होते तो पढ़ाते ही क्यों? अब नॉर्मल क्या है, ईच और एवरी जुड़ गए तो हैज आएगा।
वैसे each girl and each boy क्या जाएगा? वॉज प्रेजेंट आएगा। हर एक लड़की और हर एक लड़का प्रेजेंट थे, हिंदी में तो लॉजिक सही बनता है, लेकिन था ही आएगा। यस, तो वर्ब सिंगुलर चाहिए अगर आप ईच या एवरी को, दो ईच या एवरी को एंड लगाकर जोड़ रहे हो तो। क्लियर है जी? अब आगे हिज आएगा, हर आएगा कि देयर आएगा? देखो कॉमन सेंस क्या कह रहा है हमारा कि अगर वर्ब सिंगुलर है तो देयर लगाने का लॉजिक नहीं है, लेकिन मैन और वुमेन दोनों की बात हो रही है तो देयर आना चाहिए। तो बड़ा ही कंफ्यूजन सा है, समझ ही नहीं आ रहा क्या करें, मतलब कुछ ही लगा दो वो वाली बात है। लेकिन रूल क्या कहता है, गौर फरमाइएगा कि वर्ब तो सिंगुलर आएगी, क्या वर्ब तो सिंगुलर आएगी, और अगर प्रोनाउन लगा है बाद में तो वो सिंगुलर आएगा दूसरे के हिसाब से। किसके हिसाब से? दूसरे के हिसाब से। दूसरे की जगह आप बाद वाले के हिसाब से भी लिख सकते हो, है ना। दूसरे की जगह आप क्या लिख सकते हो? बाद वाले के हिसाब से भी आप लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरे के हिसाब से सिंगुलर या बाद वाले के हिसाब से सिंगुलर का क्या मतलब है और प्रोनाउन का क्या मतलब है? ये प्रोनाउन ही है ना, हिज हर देयर प्रोनाउन ही होते हैं। तो दूसरे के हिसाब से या बाद वाले के हिसाब से आएगी। दूसरा या बाद वाला कौन सा है? यहां पे मैन पहले आया और वुमेन बाद में आया। ध्यान से सुनना जी, मैन पहले आया और वुमेन बाद में आया तो वुमेन के हिसाब से आएगी, और सिंगुलर आएगा मतलब देयर भी गया और हिज भी गया, वुमेन थी तो हर आ जाएगा। ये सही उत्तर है। नीचे वाले में देखो गर्ल पहले है बॉय बाद में, तो बॉय के हिसाब से आएगा। बॉय के हिसाब से क्या आ जाएगा? हिज आ जाएगा। हर भी गया और देयर भी गया। क्या बोला हमने? जब दो ईच या एवरी एंड से जुड़ते हैं, जब दो ईच या एवरी एंड से जुड़ते हैं तो वर्ब सिंगुलर आती है और प्रोनाउन सिंगुलर आता है दूसरे वाले के हिसाब से। दूसरे वाला कह लो या बाद वाला कह लो, बात एक ही है। ईच या एवरी स्पेसिफिक केस की बात हो रही है कि जब ये होएगा तभी ऐसा होता है और किसी कंडीशन में ऐसा नहीं होता। अगर मैं यहां पे Ram and Shyam has done their homework लिखूंगा तो गलत हो जाएगा। राम एंड श्याम के साथ हैव ही आएगा और डन के बाद देयर होमवर्क ही आएगा, हिज होमवर्क नहीं आएगा। ये रूल कहां लगता है? केवल दो ईच लगे हो या एवरी लगा हो तभी ईच या एवरी की उपस्थिति में ही ये रूल लगता है। क्लियर है जी? तो ईच और एवरी का एक रूल आपको समझ में आया है। मैं आपको एक सेंटेंस और देना चाहता हूं। अगर मैं यहां लिखूं, है ना, यहां जगह थोड़ी सी सही करके लिख देता हूं, each of the boy is या आर स्पेशल। ये एक सेंटेंस और बता दो, ये ईच और एवरी का मैंने सेंटेंस यहाँ पर लिखा नहीं, पर ये इंपॉर्टेंट चीज है, यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए बस एवरी ऑफ द कुछ नहीं होता, ये खाली ईच का रूल है, इसलिए मैं एक एक्स्ट्रा एक सेंटेंस लिख दे रहा हूं, ये भी कभी पूछ ले तो आपसे। ईच ऑफ द करके भी रूल होता है, एवरी ऑफ द नहीं होता, ईच ऑफ द ही होता है। ऑफ द के साथ खाली ईच ही लगता है, एवरी नहीं लगता। पर लगता क्या है ये हमें सीखना है। जैसे गौर फरमाना, वन ऑफ द बोला था हमने, याद आ रहा है आपको? वन ऑफ द का मतलब क्या था? इनमें से एक। वन ऑफ द बुक्स मतलब इनमें से एक किताब की बात हो रही थी। तो जैसे वन ऑफ द बुक्स का मतलब इनमें से एक किताब थी, वैसे ही ईच ऑफ द का मतलब इनमें से हर एक किताब हो जाएगी। समझ में आ रहा है जी? जैसे वन ऑफ द का मतलब इनमें से एक, टू ऑफ द का मतलब इनमें से दो, थ्री ऑफ द का मतलब इनमें से तीन, वैसे ईच ऑफ द का मतलब इनमें से हर एक। तो इनमें से हर एक, एक में से हर एक, एक में से हर एक क्या होता है? एक में से हर एक कुछ नहीं होता, कम से कम एक से ज्यादा होंगे तभी एक में से, तभी दो में से हर एक या तीन में से हर एक कर सकते हो, क्योंकि एक से ज्यादा होंगे तभी हर एक बोलने का लॉजिक बनता है। इसीलिए ईच ऑफ द के बाद वर्ब जो है वो प्लूरल आएगी, यहां पर एस लगाना जरूरी है। तो मैं यहां पर एक और रूल करवा रहा हूं आपको कि ईच ऑफ द का क्या रूल है कि ईच ऑफ द के बाद जो नाउन है, सॉरी नाउन वर्ब बोल दिया था मैंने पहले, नाउन जो है वो प्लूरल आएगा, क्योंकि ईच ऑफ द के बाद नाउन प्लूरल क्यों आएगा? क्योंकि ईच ऑफ द बॉयज ही कर सकते हो, ईच ऑफ द बुक्स ही कर सकते हो, ज्यादा होंगे तभी हर एक का लॉजिक है, एक में से हर एक जैसी कोई भी चीज नहीं होती। तो नाउन प्लूरल हो गया। वर्ब का क्या करें जी? आपका दिल क्या कहता है, इज करें कि आर करें? Each of the boys is या आर, हिंदी बना के देख लो जी। ईच ऑफ द बॉयज का मतलब लड़कों में से हर एक स्पेशल है कि हैं? हिंदी में तो हैं लगाते ही प्लूरल बन जाता है ना, तो each of the boys is special आएगा, ना कि आर स्पेशल आएगा। लड़कों में से हर एक स्पेशल है। Each of the books is torn या जो भी जो भी है, तो नाउन प्लूरल आता है, लेकिन जो वर्ब है वो क्या है, सिंगुलर आती है। अगर आप ईच देखोगे और ईच ऑफ द देखोगे, गौर फरमाना, ईच में नाउन और वर्ब दोनों सिंगुलर थी, ईच में नाउन और वर्ब दोनों सिंगुलर थी, ईच ऑफ द में नाउन प्लूरल हो जाता है और वर्ब सिंगुलर हो जाती है। आप अच्छे से इसके नोट्स बनाएं, अगर आपको समझने में दिक्कत आएगी कि क्या चल रहा है तो एक सेंटेंस लिख सकते हैं।
लेकिन वैसे सेंटेंस लिखे लिखे हैं तो उसके ऊपर ही आप नोट्स बना सकते हैं। ये सब बहुत काम का है। और ध्यान दें, मैं जब जीके की क्लासेस लेता हूं, कोई भी करंट की या कुछ भी क्लासेस लेता हूं, तब मैं बोलता हूं कि वो क्लासेस आपको दो तीन बार देखनी चाहिए, क्योंकि वो क्लास में ज्यादा याद होता है। लेकिन english की क्लास स्ट्रिक्टली जिंदगी में ही एक बार देखनी है। एक बार देख ली, जो नोट्स बना लिए वो दो पन्ने ही काम आएंगे बाद में। बार बार क्लास में समय खराब नहीं करना है। हमारा लक्ष्य सिलेक्शन है, चाहे जैसे भी करना पड़े। यस, तो इन सबको आप अच्छे से एक जगह पर लिखो, गलती नहीं होनी चाहिए। ईच और एवरी का मतलब हर एक होता है, ईच ऑफ द का मतलब हर, इनमें से हर एक होता है, इसलिए नाउन हम प्लूरल कर देते हैं और वर्ब हम सिंगुलर कर देते हैं। यस, तो आज के लिए इतना ही करते हैं। Subject Verb Agreement के एक दो बहुत इंपॉर्टेंट रूल है जिसको हम कल एकदम अच्छे से कंटिन्यू करेंगे। आई होप आपको मजा आ रहा है। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, रोज अच्छे से पढ़ाई कीजिए, वोकैब सेशन जरूर से देखिए, वोकैब रोज याद कीजिए, नहीं तो बात नहीं बनेगी। Thank you very much for watching, take care, bye bye.